मैं तनुशी और आप देखते रहे हैं भुछपडी बात है जिसका प्रडूसर अभी कृष्णा जी सर्मा है उनकी हिंदी मूगी करने जा रहा हूँ ए ए आई एम इस्टूडेंट को पर ये सब्जेक्ट है अभी तो बात चल रही है लोगों से बात चल रही है बाकी निव काश्ट है इस्टूडेंट में जितने हैं चार में लिड में लड़की हैं चार लड़के हैं प्रफेसर के करेक्टर में मैं संजा जी को सूच रहा हूँ उनको रखकर ही मैं इस्क्रिप्ट लिगता है अज़ा आपको जाना चेरेंगे किसने चल बात पी जालों खिल्मों को ना होता है अरीजनल में मेरी जादातर मूवी थी पहले 95 में मेरी पहली एज डिरेक्टर रिलिज हुई महुआ जिसमें बिहार के मुख मंत्री उस टाइम थे मिश्टर लालू परसाद यादब जी उसके बाद आई जै मयाम में वहानी जो चैनल वालों ने करी 500-200 बार इस मूवी को रिलिज किया है फिर आई अभी अपका जै मयाम में वहानी के बाद फिर बिहारी सरदार फिर अभी तकदीर आने वाली है जिसके निरमाता भी के सिनाजी है मूवी कंपलीट है बहुत अच्छी मूवी है वो रिलिज के है तकदीर में विकरांद सिंग है आनन्द मोहन पांडे है कलपना साह है राहुल सिंग है कुनाल जी है बिहार से बाकी और कलाकार है जैसे रूपा सिंग जी है उसे चान गया गया और किस तरक्स कहा ने जबी सुटिंग मुंबई बिहार के हाजिपूर राजगीर और कहानी है एक गाउं के किसान की जो चाहता है कि हमारा दोनों लड़का परकर डॉक्टर इंजिनियर को और इस करम ने अपना जमीन जैदाद सारे किर्वी रखता है इवेंस इन जब उसको अपने बेकल इस बैटे को पढ़ाना होता है तो मेड़िकल का फीस 5 लाग रुपया देना है तो अपना किड़नी दोनेट करके वह उसी खैलीनी होने के कारण उसी hospital में admit होता है और अपने बेटे के बनाए हुए artificial kidney को ही transplant करता है और अपने पिता को जान बचाता है जिस character को Kunal जी ने किया है बाखो भी बहुत अच्छा है अभिनेता भी है है कुणाल जी स्टार थे स्टार है और स्टार रहें लेने का कोई आसा रीजन नहीं है लेकिन उने के लाइं करेक्टर होता है और मुझे लगता है कि कुणाल जी इसमें ज़्यादा अच्छे लगेंगे, जैसे जय महियां में बवानी मेंगी, वो करेक्टर में भी एक जमिंदार पैसे वाले का करेक्टर था, उसमें वो पातना सिंग जी भी थी, कुणाल जी के पत्नी के रोल में, तक्दीर में भी पित साथ में जी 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 कुणाल जी तो सभी को एक दिन आएक दिन करना ही होता है, और दोनों कलाकार है, और अपने पसंद से दोनों शादी किया है, बहुत पहले एक मौका मिला था, लेकिन नहीं हो पाया, इसमें तो नहीं है लेकिन हमारी दो और भुजपुरी मुवी हैं जिसके गाने रेकॉर्ड कर चुगा हूँ एक है गिया मिलन और दूसरी मुवी है भावी गंगा पार्क है तो मेरी खुआइस है साथ में काम करने का कोशिश करेंगे अगर वो समय दी तो मैं उनके साथ काम करूँगा तकदीर के कफ़र की जोगी है तकदीर उमीद है सेप्टेंबर अकुबड़ दुर्गा पूजा के पहले पीचर कम्पिलीट हो चुकी है तकदीर में आठ गाने है असो गाने का म्यूजिक है और आठो गाने बहुत अच्छे है फैमिलियर गाने है रोमांटिक है आइटम सॉंग है असो गाने है और कोई प्रजेक्ट पर काम करता है और आप अब तो एम को ले के चल रहे हैं हमारे तकदीर के जो प्रडूसर है करने जा रहे हैं आप्टर तकदीर निशु इंटर्टेन्मेंट के तैदियों वह भी बनेगी जै मिया क्याम अम्य भवानी के जो प्रडूसर है कुमार संजीब जी ओभी एक हिंदी करने के मूड में है लेन उनका जाएगा आपको सेप्टेमर अप्टूबर कुमार कुछ करने का शॉक था बच्पन में लोग को देखते थे कुछ करते हुए चायब पुरानी फिल्मों देखते थे तो लगता था कि मैं भी ऐसा कुछ करों कॉलेज लाइक में मैंने स्टेज जोईंग किया नाटक करीब करीब हमने 50-60 नाटक किया हुआ है एक्टिंग भी कि किया इन रिजरेशन भी किया बहुत कुछ करने के बाद फिर एक आए मैं फिल्म लाइन की और मुखातिब हो गया और भाया दूसरे हमारी केरियर सुरू हुई इसोसियेट डिरेक्शन में अभी तक मैं फिर कंठनी हुई देखिए बदलाव जिस तरह से पहले की भुझपूरी फिल्म मंदे थी असोक्षण जैन जी का चाहिए मुक्रिराल पाठक जी का सोसल सब्जेक्ट चाहिए नजीर साब का उस टाइप का अभी नहीं है थोड़े दौर्थी गाने को लेकर और पिच्राइजिशन को लेकर थोड़ा सा गरबढ़ाया है लेकिन फिर स्वता पट्री पर ये रिजिनल मूवी बोजपूरी फिल्मे आ रही है और हिंदी के फिल्म के ही रिमेक बहुत लोगों ने कर दिया बोजपूरी में जिसके बजार थोड़े खराब हुए हैं लें फिर वो अच्छा हो रहा है अभी और इसी चीज़ को देखते हुए मैं भी अभी दो पिक्चर लेकर मार्केट में जा रहा हूँ पिया मिलन फैमिली ड्रामा है भावी गंगा पार के तीन भाईयों की कहानी है जो सनिक्त परिवार मैं अभी नहीं है लोग शादी के बाद या शादी के पहले बहुत परिवार अलग-अलग हो जा रहे है लिवाइड हो जा रहे है तो उस पर भावी गंगा पार का मेरा सब्जेक्ट है कुनाल सिंग, राकेश पांड है और आपके दाइंटे हीरो होंगे इले होंगे तरह उन लोग को और आज जो सारी पूंदिने जो हीरो है उन लोग को क्या करते है लोग आज में इसी आता बुस्पी सुना टेल्विजन चेंड करते हैं और उन लोग इस दिल्म अभी में दे करते हैं, कलहकार तो होता है, जैसे भी दिनेस लाल जी हैं चाय रवी किशन जी हैं ँचाय खेसारी हैं कलाकार में कोई घरवड़ी नहीं है कलएक तो सब कोई है जित कऴड पbelsानी पहले फिल्में बनते थी नया करन करने के चक्कर में वो कहानी का मुल रूप ही चेंज हो गया हमारी भुजपूरी की जो संस्कृति सभ्याता थी वो बहुत कम गया मैं जैसा संजे जी बताया कि आप तो कि अभी जो गाने दूर थी जो आने लगे तो वो गाने एक ओडियंस के लिए हुआ और मीन तब्दा जो ओडियंस अमरी गाओं के थी मा बैने वो उससे दूर होती चली गई इसलिए चेंज हो गने लगे पहले थेटर तक अब यूटूब पे है चैनल पे है तो बट नेचरल है कि लोग नहीं देखना परसंद करते होंगे तो आप क्या सुझ कॉल्स भी बनाया प्रडूसी भी किया इस प्रडूसी भी लिखा उसमें लाल चिनगारी चलल लाल चिनगारी नेक्स लाइट कूपर सब्जेक्ट सी फिलिम रिलिज भी होई बैपार नहीं किया मैं अभी भी कर रहा हूं तो मैं एक मेरी मान सिखता है कि सवक्ष फिलिम बनाओं और अपने ओडियोंस को मैं एक सवक्ष पिक्चर बना कर दूँ जिससे कि लोग को कुछ सिख्षा मिले क कुछ समझने कूं मिले बैबार होना ना होना तो मार्केट के ऊपर है मेरा काम है एक अच्छी फिलिम बनाना मैं बना रहा हूं बनाता रहूंगा जब दक मैं स्वास्त हूं इसिवान में एक काप दोšते हैं जोन आप लुदार जबदाए ज्यादा है और प्जच पी जादा है ओस यसाप से लोग में करें भुछपूरी में भी बजट हो गया है आज के डिप लेकिंद में में आज हिंदी फिलिम भी बड़ी वड़ी पीकचर है बड़े親 च्टारो और वहीं देखिए ट्वालेट एक प्रेम का था अक्षा जी का या एक और था भी पैक्ट उपर जो था वो क्या फिल्म का नाम था तो वो देखिए पिक्चर सूपर टूपर हीट हो गई तो आज हमारी हिंदुस्तान की ओडियंस की आज भी मांसिक्ता उतना प्राउट नहीं हो पाया है कि जितना फॉर्णर हिंदी मूवी में भी आज के डिट में जैसा चल रहा है तो कहीं न कहीं भूम फिर के उसी जगह पे आना है जो पहले की हिंदी फिल्मों हुआ करते थे राज अंदर कुमार या ध्रमेंदर जी के टाइम में जितन अंदर कुमार जितन अंदर जी के टाइम में पहनावा उरावा कहानी का प्लाट के बहुत चेंज हो गया फर्मूला फिल्म हो गया तो धूम ध्राका से आदमी फैमिलियर परसनल अपने इतने डिप्रेशना परसानी में है कि दो घंटे सब्सक्राइब मूवी में हॉल में जाता है लोग एक अपने इंज्वाय करने के लिए रिलाक्स होने के लिए और वहां भी जाकर वोई चीज को मिले उसको मार धार ये वो तो चाहिए लेकिन जितना ज्यादे अभी फिल्म थी ना अमीर खान की जो ठग आफ हिंदुस्तान का क्या बुरा इस्तिती हुआ अमीर साहब जैसे लिजंड एक्टर उसमें पिक् पिर हिंदी फिल्म के गाने आते हैं आप सुनेंगे और तुरंत दिमाच से हड जाएंगे पुरानी फिल्मों के गाने आज भी कहीं मीजिक बज़ेगा आप पकड़ लगे कि वह फिल्म के वह लाइन है वह गाने है तो हम औरो को चाहिए चाहिव निंदी को हो या भुझपूरी को हो कि फिर ये समय चक्र जो चलता है और चेंज होता है तो पुरिव उसी दूरी के आए और उस थाइप का स्वक्स फिली बनाएं, सब्जेक्ट बनाएं रखें, अपने ओडियोंस को दें और देखिये फिर बैपार, अच्छा होगा, फिल्म चलेगी तो आपको लगता है अगर हम फुराने सीदी के बनाएं, तो चलेगी अच्छा लगता है